राहुल जी का कार्यक्रम आज वो केरल से बनारस आने वाले थे और बनारस में यहाँ पर बाबा विश्वनाथ का दर्शन करके और उनको फिर आगे प्रयागराज जाना था। प्रयागराज में उनका कार्यक्रम था। पर आज ये यहाँ पर एयरपोर्ट अथॉरिटी ने पूरी तरीके से सरकार के दबाव में और राष्ट्रपति का हवाला देकर इन्होंने उनकी जहाज उतरने नहीं दी, परमिशन नहीं दिया और कार्यक्रम कैंसिल कराया। नहीं, जो जिस जिस तरीके से इन लोगों ने ये कहा कि नहीं यहाँ पर अभी पूरा सारा ट्रैफिक जैम है और उस तरीके से इन्होंने उसका बहाना दिखाकर ये कार्यक्रम इन्होंने जानबूझकर दबाव में इन्होंने परमिशन नहीं दिया राहुल।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि जहां एक और देखने को मिला था कि संसद में असंसदीय टिप्पणी करने के बाद Lok sabha के द्वारा Rahul Gandhi को नोटिस दिया गया था और यहां तक कहा गया था कि अगर वो सबूत और तथ्य पेश नहीं करते तो उनकी विधायकी भी जा सकती है। तो वहीं दूसरी ओर एक और नई सियासत कांग्रेस की ओर से देखने को मिली है। दरअसल अब कांग्रेस पार्टी ने ये आरोप लगाया था कि Rahul Gandhi कल वाराणसी जाने वाले थे। वाराणसी का जो दौरा था वो इसलिए रद्द हो गया क्योंकि वाराणसी की एयरपोर्ट अथॉरिटी ने उनके प्लेन को वहां पर लैंडिंग होने के लिए परमिशन नहीं दी, जिसके बाद एक और नई सियासत कांग्रेस की ओर से शुरू हो गई और लगातार इस मुद्दे को लेकर के झूठ फैलाने की कोशिश की गई। सबसे पहले देखने को मिला कि वाराणसी के कांग्रेस नेता अजय राय ने यह कहा कि हम अपने तमाम समर्थकों के साथ उनका वेट कर रहे थे, लेकिन उनके प्लेन को लैंडिंग होने की परमिशन वाराणसी एयरपोर्ट के द्वारा नहीं दी गई, जिसके बाद जो उनके प्रोग्राम थे, उन्हें काशी विश्वनाथ मंदिर भी जाना था दर्शन करने के लिए, वो तमाम चीजें रद्द हो गई। साथ ही कांग्रेस के द्वारा एक और झूठ फैलाया जाता है और कहा जाता है कि BJP Rahul Gandhi की लोकप्रियता से डर रही है, जिसकी वजह से ये चीजें हो रही है। तो वहीं अब वाराणसी एयरपोर्ट के द्वारा इन तमाम आरोपों को खारिज कर दिया गया है। बता दें कि वाराणसी एयरपोर्ट की जो डायरेक्टर हैं उनका साफ तौर से कहना है कि ये जो चीजें हैं वो बिल्कुल निराधार है और Rahul Gandhi के प्लेन लैंडिंग की जो बात है वो खुद उनके ऑपरेटर ने ही कैंसिल की है, यानी कि ये प्लेन लैंडिंग की जो खबर है Rahul Gandhi के द्वारा ही कैंसिल की गई है। और इसको लेकर के पहले व्हाट्सएप मैसेज किया गया था, उसके बाद अथॉरिटी को ईमेल किया गया था, जिसके बाद उन्होंने यहां पर प्लेन लैंड नहीं की। बता दें कि वाराणसी एयरपोर्ट पर Rahul Gandhi के विमान को लैंड करने की इजाजत नहीं दिए जाने का कांग्रेस का दावा झूठा निकल चुका है। वाराणसी के लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट ने यह बताया कि ऑपरेटर की ओर से फ्लाइट कैंसिल किया गया था। कांग्रेस का आरोप था कि सोमवार देर रात Rahul Gandhi के विमान को एयरपोर्ट पर नहीं उतरने दिया गया। बता दें कि वाराणसी एयरपोर्ट ने एक ट्वीट किया है और इसमें कहा है कि उनके चार्टर्ड एयरलाइन ने 13 फरवरी 2023 की रात नौ बजकर सोलह मिनट पर ए आर एयरवेज ने ईमेल भेजकर फ्लाइट कैंसिल करने की सूचना दे दी थी। कांग्रेस नेता अजय राय ने एयरपोर्ट अथॉरिटी पर इस मामले में गंभीर आरोप लगाए थे। उन्होंने कल रात ही कहा था कि Rahul Gandhi वाराणसी आने के बाद प्रयागराज जाने वाले थे, वहां पर भी उनका प्रोग्राम था, लेकिन एयरपोर्ट अथॉरिटी ने सरकार के दबाव के चलते उनके विमान को यहां लैंड नहीं करने दिया। उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ ट्रैफिक जाम है और जानबूझकर अनुमति नहीं दी गई है। बता दें कि कांग्रेस नेता अजय राय अपने समर्थकों के साथ वाराणसी एयरपोर्ट पर Rahul Gandhi के स्वागत के लिए मौजूद थे। अजय राय का कहना है कि फ्लाइट लैंड नहीं करने देने को लेकर जब उन्होंने जिला प्रशासन से संपर्क किया तो उन्हें बताया गया कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू शहर में थी और उनके जाने के बाद यहां जाम की स्थिति बनी हुई है। पहले कहा जा रहा था कि कांग्रेस नेता Rahul Gandhi का लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट पर उतरने और फिर काशी विश्वनाथ में दर्शन करने का कार्यक्रम था। उसके बाद उन्हें प्रयागराज भी जाना था। कांग्रेस ने यह आरोप लगाया था कि राहुल का विमान आसमान में ही घूमता रहा और उसे लैंडिंग की इजाजत वाराणसी में नहीं मिली, लेकिन एयरपोर्ट अथॉरिटी के बयान से यह जाहिर हो गया कि वाराणसी आने से पहले ही Rahul Gandhi जिस विमान में सवार थे उसके ही ऑपरेटर ने यह ट्रिप कैंसिल कर दी थी। यानी कि वाराणसी एयरपोर्ट ने इन तमाम आरोपों को खारिज कर दिया है। उन्होंने बाकायदा एक वीडियो भी ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने जानकारी दी है कि कैसे पहले उन्हें व्हाट्सएप पे मैसेज किया जाता है, फिर ईमेल दिया जाता है और Rahul Gandhi जिस विमान में बैठे थे उनके ही ऑपरेटर ने ये ट्रिप कैंसिल की है। यानी कि इसमें वाराणसी एयरपोर्ट पर जो आज जो आरोप लगाए जा रहे हैं वो पूरी तरीके से निराधार है। वाराणसी एयरपोर्ट ने ऐसी कोई परमिशन या फिर इजाजत ना देने की बात की ही नहीं है Rahul Gandhi के ऑपरेटर को। वहीं जहां पर बार-बार यह देखने को मिलता है कि कैसे कांग्रेस के नेताओं के द्वारा झूठ फैलाने की कोशिश की जाती है, एक माहौल बनाने की कोशिश की जाती है कि BJP जो है वह Rahul Gandhi की लोकप्रियता से डरती है, कांग्रेस से डरती है। एक बार फिर से इस झूठ का पर्दाफाश हो गया और देखने को मिला कि कैसे खुद वाराणसी एयरपोर्ट अथॉरिटी सामने आती है और तमाम झूठ को सिरे से खारिज कर देती है और जो भी स्टेटमेंट है, जो भी बयान है वो क्लियरली बोलती है। इससे ये बात जाहिर होती है कि कैसे एक विवाद में फंसने के बाद Rahul Gandhi दूसरे विवाद में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। सीधे तौर पर किसी भी अथॉरिटी पर इतने संगीन आरोप लगा दिए जाते हैं कांग्रेस के नेताओं द्वारा, लेकिन अब जो अथॉरिटी है वो भी तमाम आरोपों को लेकर के जवाब दे देती है और अगर ये आरोप निराधार है तो कोई भी अथॉरिटी इस चीज को लेकर के ज्यादा जो मार्केट में झूठी खबरें हैं वो फैलने नहीं देती और सीधे तौर पर सामने आकर के सच्चाई बयां कर देती है। बता दें कि इससे पहले देखने को मिला था कि लगातार gautam adani और प्रधानमंत्री Modi के रिश्तों को लेकर के संसद में बात करते हुए Rahul Gandhi नजर आए। इसी के साथ ही कांग्रेस के तमाम नेताओं ने adani और पीएम Modi के रिश्तों को लेकर के झूठ बोलने का प्रयास किया, कहीं ना कहीं एक तरीके से जनता में भ्रम फैलाने की कोशिश की। और जब इसी चीज को लेकर के जो BJP के नेता हैं निशिकांत दुबे और प्रहलाद जोशी, उन्होंने बाकायदा इसकी आ, सूचना को लेकर के ये कहा कि इसका क्या प्रूफ है जो Rahul Gandhi कह रहे हैं, क्या उनके पास दस्तावेज है, तथ्य है, किस आधार पर ये तमाम बातें कर रहे हैं, क्या इसका वो प्रूफ दे सकते हैं, और अगर नहीं देते हैं तो उनकी विधायकी भी जा सकती है। बता दें कि देखने को मिला था कि आज Rahul Gandhi वायनाड पहुंचे हुए थे और यहां पर उन्होंने कई सारी बातें भी प्रधानमंत्री Modi को लेकर के कही। उनका कहना है कि प्रधानमंत्री Modi जो है उनके सवाल का जवाब देने में कांपते हुए नजर आए थे, बार-बार पानी पी रहे थे, यानी कि अब प्रधानमंत्री Modi के पानी पीने पर भी Rahul Gandhi को आपत्ति हो रही है, कांग्रेस को आपत्ति हो रही है और इस चीज को भी लेकर के वो टिप्पणी करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि संसद में देखने को मिला था कि जब प्रधानमंत्री Modi भी आ, उनके द्वारा जो सवाल पूछे गए थे उसका जवाब दे रहे थे और इसी के साथ ही राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण पर वो बोल रहे थे, तब संसद में काफी ज्यादा हंगामा देखने को मिला था। तमाम विपक्षी दल जो थे कहीं ना कहीं इस कार्रवाई में जो इंटरफेयर करने की कोशिश कर रहे थे और बार-बार ये कोशिश कर रहे थे कि संसद की में आज की कार्रवाई भी स्थगित हो जाए, लेकिन प्रधानमंत्री ने उनके सभी सवालों का जवाब दिया। इसी के साथ ही राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण को लेकर के भी उन्होंने अपना भाषण दिया। इन तमाम चीजों को लेकर के ये जो सराहना थी वो भी कहीं ना कहीं देश की जनता के द्वारा की जा रही थी कि एक प्रधानमंत्री बोल रहा है और बार-बार विपक्षियों के द्वारा इस तरीके से रोक-टोक की जा रही है, उन्हें रोकने की कोशिश की जा रही है, जिसके बाद प्रधानमंत्री ने भी अपने अभिभाषण के अंतिम में ये चीज बोली थी कि आज पूरा देश देख रहा होगा कि कैसे एक अकेला शख्स सभी लोगों पर भारी पड़ा है। बता दें कि Rahul Gandhi लगातार प्रधानमंत्री Modi को लेकर के टिप्पणी करते हुए नजर आ रहे हैं। बिना तथ्य बिना सबूत के आधार पर उन्होंने कई सारे सवाल बिजनेसमैन gautam adani और प्रधानमंत्री Modi को लेकर के कहे हैं। और वहीं अब एक और दूसरा झूठ जो है कांग्रेस की ओर से बेनकाब हो गया है कि कैसे सरकार ने दबाव बनाया वाराणसी एयरपोर्ट अथॉरिटी पर कि Rahul Gandhi के फ्लाइट की लैंडिंग की परमिशन उन्हें ना दी जाए ताकि Rahul Gandhi बनारस का दौरा रद्द कर दे। लेकिन अब एयरपोर्ट अथॉरिटी ने यह बात खुद कही है कि हमने नहीं बल्कि Rahul Gandhi के ऑपरेटर ने ही ये ट्रिप कैंसिल की है और उन्होंने बाकायदा मेल भी किया है। बता दें कि अथॉरिटी ने इस मेल का स्क्रीनशॉट भी शेयर किया है और तमाम चीजें अपने वीडियो के माध्यम से भी बताई है। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।